1797 में जब फ्रांस मुसीबत में था और चारों तरफ़ से दुश्मन देशों से घिरा हुआ था, जब फ्रांस की वार इटली से चल रही थी तो फ्रांस से एक वीर योद्धा उभर के आया और उस वीर योद्धा का नाम था नेपोलियन बोनापार्ट। नेपोलियन बोनापार्ट, हालाँकि उसने वापस से मोनार्की सिस्टम लेके आया और नो डाउट कि उसने डेमोक्रेटिक सिस्टम को डिस्ट्रॉय किया फ्रांस से, बट उसके द्वारा कुछ you know marvellous और ग्रेट एफिशिएंट रिफॉर्मेशन किए गए फ्रांस के अंदर, जो द civil code of 1804 के नाम से जाने जाते हैं या कुछ नेपोलियनिक कोड के नाम से भी जाने जाते हैं। तो देखते हैं कि क्या क्या चेंजेस किए गए नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा। पहला चेंजेस ये हुआ नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा, ही remove the privilege birth right of noble class peoples. जो नोबल क्लास थी, एरिस्टो क्लास थी वहाँ पर फ्रांस के अंदर, सेकंड क्लास थी, उन सब के जो प्रिविलेज राइट थे उन सबको रिमूव कर दिया गया नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा। उसने अगला उसने स्टेबलाइज किया equal law before everyone equal before the law, मतलब इक्वल लॉ सभी व्यक्तियों के लिए इक्वल लॉ, चाहे वो एरिस्टो क्लास से हो, चाहे वो फ़र्स्ट क्लास से हो, पॉप फैमिली से हो या थर्ड क्लास से हो, everyone were equal before the law, उसने डिक्लेयर किया नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा। उसने राइट टू प्रॉपर्टी का राइट दिया सभी कॉमन पीपल्स को। अब उनकी प्रॉपर्टी उन्हीं की प्रॉपर्टी मानी गई। अब उनकी प्रॉपर्टी पर कोई भी नोबल फैमिली के व्यक्ति अधिकार नहीं कर सकता था, उनसे स्नेच नहीं कर सकता था, छीन नहीं सकता था उनकी प्रॉपर्टी। ये सुधार किए गए नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा। अगला था उसने एबोलाइज किया फ्यूडल क्लास। फ्यूडल क्लास जो जमींदारी सिस्टम उसको पूरी तरह से समाप्त कर दिया। और जो फार्मर्स पे विभिन्न प्रकार की जो टैक्स थे ना, मैनोरियल टैक्सेस, ड्यूज़, वो सबको समाप्त कर दिया उसने। ठीक है, साथ में ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन सिस्टम को इम्प्रूव किया। ट्रांसपोर्टेशन को इम्प्रूव करने से, कम्युनिकेशन सिस्टम को इम्प्रूव करने से जो बिजनेस था वो बढ़ा। Businessman, workers, artist, peasants all enjoy, सबने एंजॉय किया उसके न्यू सिस्टम को, उनके उसके सुधारों को। साथ ही में उसने यूनिफॉर्म लॉज के साथ साथ standard weight and measurement system को भी यूनिफॉर्म किया। एक कॉमन करेंसी बनाई। एक्सचेंज सिस्टम, जो गुड्स का एक्सचेंज सिस्टम था वो कैपिटल वन रीजन से अनदर रीजन में जाने से जो भी जो भी टैक्स लगते थे उन सबको समाप्त कर दिया गया। तो।